बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद खुबैब। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल veterinary treatment 7036। खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप खैर खैरियत से होंगे और आपके माल मवेशी भी खैर खैरियत से होंगे। आज की इस पूरी वीडियो में हम आपको बताएंगे जो ताज़ा सोई हुई गाय भैंस है, जो पिछले सोए पर दूध ज़्यादा देती थी, अब वो कम दे रही है। मिसाल के तौर पर पिछले सोए पर जो भैंस और गाय 15 लीटर से ऊपर दूध दे रही थी, अब इस सोए पर दूध कम दे रही है। किसी बीमारी या मौसम की तब्दीली या खुराक की कमी की वजह से जानवर स्ट्रेस में चला जाता है, जिसकी वजह से जानवर की दूध की पैदावार मुतासर होती है। ताज़ा सुआ जानवर को हम कैसी खुराक खिलाएं या देसी नुस्खा दें जिससे वो दोबारा अपनी पोजीशन पर आ जाए कि वो 15 से 20 लीटर रोज़ाना दूध दे। आज की इस वीडियो में दूध बढ़ाने का फार्मूला और खुराक बताएंगे। आखिर तक मुकम्मल वीडियो देखना, इंशाल्लाह आपकी भैंस और गाय दूध काफ़ी मिकदार में बढ़ा देगी। इस वीडियो में हम आपको जो चीज़ें बताएंगे, जो जो चीज़ें बताएंगे, आपकी भैंस और गाय 10 लीटर तक दूध देती है, वो जल्द ही 15 से 16 लीटर तक दूध पर आ जाएगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले आपसे गुजारिश है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को दबा दें। अगर वीडियो अच्छी लगे लाइक और दोस्तों के साथ शेयर भी कर दें। याद रखें, दूध उस भैंस और गाय में बढ़ाने की अहलियत होती है, सलाहियत होती है जो दूध के एतबार से आला पुरवा नस्ल की हो। आम देसी गाय दूध कभी ज़्यादा नहीं बढ़ाती है। सबसे पहले अगर आपके जानवर को सोए हुए 15 से 20 दिन हो गए हैं तो उसकी डिवर्मिंग करना लाजमी है। डिवर्मिंग कराएं, लाजमी कराएं और साथ लीवर टॉनिक दें। जानवर की डिवर्मिंग करना निहायत अहम और ज़रूरी है। इससे फिर जो जानवर को खुराक और देसी नुस्खा दिया जाता है पूरा रिज़ल्ट मिलता है। चलते हैं नुस्खा की तरफ। नुस्खा नोट फरमा लें। 2 किलो मिश्री लेना है आपने, 1 किलो मेथी दाना और 500 ग्राम आपने सफ़ेद जीरा लेना है और 500 ग्राम आपने सौंफ लेना है, आधा किलो आपने तारा मिला लेना है। इन सारी 5 चीज़ों को कूट कर आपने सफ़ूफ बना लेना है, पाउडर बना लेना है। अच्छी तरह से कूट लेना है और एक बर्तन में सेव कर लेना है। और फिर हर भैंस को या गाय को 250 ग्राम सुबह शाम आपने देना है। पहले 3 दिन आप 250 ग्राम सुबह शाम देंगे, फिर दिन में एक मरतबा देना है।
फिर क्या होगा, हमारी भैंस और गाय फ़ौरन दूध बढ़ा देगी तो उनका दूध 15 से 16 लीटर तक पहुंच जाएगा और आपको प्रॉफिट नफ़ा ही नफ़ा होगा। याद रखें, इसके साथ अपने जानवर को वंडा रोज़ाना की बुनियाद पर जो तीन लीटर वाली गाय है उसको डेढ़ किलो वंडा देना है और जो दो किलो भैंस दूध दे रही है उसको डेढ़ किलो वंडा लाजमी देना है। इस रेशो के हिसाब से आपने वंडा देना है, चाहे जितनी गाय या भैंस दूध दे रही है। जो रेशो हमने बताई है इस रेशो से आप उनको वंडा देंगे, इंशाअल्लाह आपकी गाय या भैंस कमज़ोर भी नहीं होगी और दूध ज़्यादा से ज़्यादा होता चला जाएगा। और इसके साथ अपने जानवर को मिनरल पाउडर जिसमें कैल्शियम, फास्फोरस और विटामिन से भरपूर हो, अपने जानवर को रोज़ाना 100 ग्राम, जैसे वाइट गोल्ड हो गया, अच्छा और मियारी है वाइट गोल्ड या एल एस मिनरल, 100 ग्राम रोज़ाना अपने जानवर को दें। इससे जानवर की जिस्मानी सेहत अच्छी होती है और दूध भी रोज़ाना की बुनियाद पर बढ़ता है और जानवर कमज़ोर नहीं होता और कुछ दिनों के बाद आपका जानवर सेहतमंद और ज़्यादा दूध देने वाले जानवर में शुमार हो जाएगा। वंडा खिलाने से और मिनरल देने से जानवर की जिस्मानी सेहत भी अच्छी रहती है और कुछ दिनों के बाद जानवर दोबारा हीट में जल्दी आ जाता है। अगर जानवर की डिवर्मिंग हो जाए और जानवर को वंडा मिल जाए और जानवर को मिनरल साथ साथ मिलता रहे, इससे जानवर जो साल साल हीट में नहीं आते, जानवर हीट में भी जल्दी आ जाते हैं। चालीस दिन के बाद, सोने के बाद चालीस दिन के बाद दोबारा हीट में आ जाते हैं। इंशाअल्लाह हमारी वीडियो आपको पसंद आई होगी। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। बेल आइकन के बटन को दबा दें। मिलते हैं एक नई इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। अस्सलाम वालेकुम।